हेलो एवरीवन मैं हूँ राजेश और आप सबी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल स्टॉक फाइंडर में एक बार फिरसे स्वागत है तो आज हम ट्राइड लिमिटेड शेयर के बारे में डिसकस करने जा रहे हैं जो इसमें 8.28% की जो तेजी आई लास्ट ट्रेडिंग से और इसमें आपको कहां पर एंट्री लेनी चाहिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यह स्टॉक बहुत सिंपल है इसको ट्रैक करना तो यह ट्रेंड लाइन पर इस सपोर्ट ले रहा था इस वाली इस ट्रेंड लाइन पर यह सपोर्ट लेता था और यहां तक जाता था फ के उपर चला जा चुका है तो अभी जो ही यह 39 रूपीज 75 के अराउंड चल रहा है तो इसने यहां पर breakout दे दिया है अगर यह 42 रूपीज को cross करता है तो फिर यह 44 रूपीज से 45 रूपीज के अराउंड जा सकता है और फिर 48 के अराउंड भी जाता हुआ देखा जा सकता है तो यह trend line पे range bound हो चुका था stock तो अभी इसने इस trend line का breakout दिया है यहां पर 38 रूपीज के अराउंड तो अगर आप अभी इसमें fresh entry लेना चाहें तो आप 37 रूपीज के 37 रूपीज का stop loss लेके आप fresh entry ले सकते हैं अपसाइड इसमें 2 रूपीज के अराउंड है 42 रूपीज के अराउंड एक बार यहां पर selling pressure देखने को मिल सकता है तो 42 रूपीज के आप अगर 42 रूपीज के असपास अपना partial आप पार्शल गेन ले सकते हैं ताकि आपके जो प्रॉफिट हुए हुए है और आप उसको save कर पाएंगे आपको मैं यह दिखाना चाहूंगा कि यह स्टॉक में जो लास्ट रिडिंग सेशन में जो तेजी आई थी वह किस वज़े से आई थी तो आप यहां पर नीचे green bars देख आसपास entry हुई है तो यहां पर आप दिखेंगे तो करीब 6 million volume के आसपास entry हुई है इतने ज्यादा volume की quantities की जो बाइंग हुई है इस वज़े से जो यहां पर तेजी आई है जरूर यहां पर किसी operator ने entry ली है तो अगर आप इसमें अच्छे returns कमाना चाहते हैं तो आप इसी 30 minute का time frame यूज करिए और alert रही है तो वहां से आप इसमें अच्छे return निकाल सकते हैं जैसे ही operator यहां पर exit करें वैसे ही उसके साथ में आप भी exit कर जाए है क्योंकि operator के निकलते ही यह stock गिरता है तो इसमें इस तरीके से अगर आप strategy बना के काम करते हैं तो आप जरूर इसमे नेक्स वीडियो में थैंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो